Hi everyone, welcome back to Shiny Classes. First of all, good evening to everyone. बज रहे हैं शाम के चार। यहाँ पर हम करने वाले हैं, आज है सोलह अप्रैल और पता है क्या है, संडे है, मेरी छुट्टी है। मतलब मैंने हम लोग को छुट्टी रहती है शनिवार और इतवार दो दिन, लेकिन फिर भी मैं अपना भी पढ़ाई कर रही हूँ क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स वगैरह हैं और आप लोगों के लिए भी मैं वीडियोज़ लेके आ रही हूँ कि आप लोग भी पढ़ो। मैं बहुत मेहनत करती हूँ आप लोगों के लिए, जेन्युइनली आप शायद ना मानो। वैसे आप देख रहे हो, आपको काफ़ी वैसे गैप कर देना चाहिए, लेकिन मैं कोशिश करती हूँ कि एक दो महीने में, मतलब महीने में हो जाता है तो ना ही हो। चलिए देखते हैं इससे क्या सीख रहे हैं आप। ये पता है कि अपनी टाइम की पंक्चुअलिटी होनी चाहिए, नहीं मुझे चीज़ करनी ही करनी, भले दिक्कत करे लेकिन करो, ठीक है, उसका रिजल्ट मिलता है। आइए शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। इस वक्त आप जुड़े हैं Shalini Classes, मैं हूं शालिनी, आपसे यहाँ पर स्वागत करती हूँ। अगर आप में से कोई पहली बार यहाँ पर आया, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियोस को लाइक करिए, दोस्तों में शेयर करिए, टेलीग्राम को ज्वाइन करिए, लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिलेगा। I hope so best होंगे आप लोग, बढ़िया होंगे, मज़े से अच्छे से पढ़िए। कोई प्रॉब्लम अगर होती है, दिक्कत हो रही है तो बताइए, बताएंगे तो सोल्यूशन आपको ज़रूर से ज़रूर मिलेगा। आप लोग जो बोल रहे थे कि आप लोगों को दिक्कत हो रही है, जिनमें मैंने आपको बोल रखा है कि जो सब्जेक्ट में दिक्कत हो रही है उनका आप कमेंट में मुझे लिंक टॉपिक बताओ ना कि इस टॉपिक में दिक्कत हो रही है, तो उस टॉपिक से संबंधित क्वेश्चन है या एक्सप्लेनेशन है वो हम दे देंगे। अब आप कहेंगे मैम सीडीपी में दिक्कत हो रही है तो सीडीपी भैया इतना बड़ा है, हम कौन सा टॉपिक बताएंगे आपको। इसमें किसी कुछ में है तो हो सकता है कि कुछ बच्चों के एक ही सेम पॉइंट में दिक्कत हो तो हम उससे क्वेश्चंस करवा देंगे। आपके कमेंट नहीं आएंगे तो फिर हम कैसे करवा, आपके मन में थोड़ी झाँक पाएंगे हम कि कैसे आपको क्या दिक्कत हो रही है। तो जिस भी बच्चे को जिसमें जिस टॉपिक में दिक्कत हो वो पर्टिकुलर टॉपिक बताओ, तो आपकी वो चीज़ें मैं आपको शॉर्ट आउट करवा दूँगी, कुछ हेल्प तो हो ही जाएगी ना आपकी। चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। मैथ का ये प्रैक्टिस सेट आपका दूसरा है, थंबनेल पर हर चीज़ लिखी रहती है, उसको देखा करिए। प्रैक्टिस सेट दूसरा है, मैथ की जो प्लेलिस्ट है उसी में मिलने वाला है। और आज भी आपको पाँच छः क्वेश्चन कल की तरह करवाऊंगी। ध्यान रखिएगा कि आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, वैसे टेलीग्राम पर आपको देखने को भी मिलेगा, यहाँ पर भी आप आराम से समझिए। मैथ में हमें रट्टा नहीं मारना, समझना है चीज़ों को, तो चीज़ें बेहतरीन तरीके से हो जाएंगी और कर ले जाएंगे, ठीक है। आइए देखते हैं। तो ये कल वही वाला है, मैंने कल, कल आप लोगों को मैंने प्रश्न दिया था, I hope so आप लोगों ने लगाया था, बहुत सारे बच्चों का सही रिप्लाई आया था, बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों ने रिप्लाई किया। कल मैं आपको एट तक करवाई थी, याद आ रहा है, ये पानी का रिसाव हो रहा था पेट्रोल के लीटर का, वो करवाई थी। एक क्वेश्चन मैंने करने को दिया था जिसका मैंने आपको आंसर बताया था, three sixty four point five zero इसका आंसर आएगा। मोस्टली बच्चों ने नाइन्थ क्वेश्चन को भेजा था तो आप लोगों ने कर लिया, लेकिन जिन्होंने नहीं किया मैं उनके लिए ये क्वेश्चन करवाऊंगी आज कि वो भी ये बच्चे कर लें, ठीक है। देखिए क्या कह रहा था, एक संख्या का सोलह परसेंट, एक संख्या का सोलह परसेंट दो सौ सोलह है, ठीक है। कोई एक संख्या है उसका जो सोलह परसेंट है वो दो सौ सोलह के बराबर है। फिर कह रहा है तो उसी संख्या का सत्ताईस परसेंट क्या होगा।
तो आपको क्या बताना है, वह संख्या मतलब उस सत्ताईस जो संख्या थी, एक कोई संख्या है, उस संख्या का सोलह परसेंट दो सौ सोलह के बराबर है, तो उसी संख्या का सत्ताईस परसेंट वो कितने के बराबर होगा। तो हम मान लेते हैं सबसे पहले कि वो जो संख्या है वो एक्स है, माना कि संख्या बराबर एक्स है, कि वो जो संख्या है तो वो एक्स है, तो यानी कि एक्स का सोलह परसेंट बराबर दो सौ सोलह होगा, तो एक्स का सत्ताईस परसेंट बराबर क्या होगा। तो प्रश्न के अकॉर्डिंग जितनी भी चीज़ें दी गई उसी के अनुसार चलेंगे। तो हमने लिखा, इसमें लिखा है का का मतलब होता है गुणा, तो वो संख्या हमने क्या मान ली, वो संख्या हमने एक्स मान ली, मान ली ना। आप ए बी सी डी कुछ भी मान, जो भी आपको सही लगे मान लो। एक्स का सोलह परसेंट बराबर दो सौ सोलह, एक्स का सोलह परसेंट बराबर दो सौ सोलह, सोलह प्रतिशत था इसलिए यहाँ पर सौ के फॉर्म में मतलब चेंज किया गया, बटा सौ किया गया है। तो कितने के बराबर है, दो सौ सोलह के। तो इक्वेशन क्या बन जाएगा, x is equal to दो सौ सोलह बटे सौ बराबर दो सौ सोलह। अब ये कैसे होगा, ये कैसे सॉल्व कर पाएंगे, देखिए मैंने इसको डायरेक्ट कर दिया है। मैंने क्या किया, x बराबर आपका यहाँ पर दो सौ सोलह में सौ से गुणा किया, ठीक है, दो ज़ीरो ऐड हो गया और, और सोलह से फिर मैंने इसे भाग कर दिया। अब ये एक डायरेक्ट स्टेप है, मैं इसे कुछ स्टेप आपको और लिख के बगल में दिखा देती हूँ कि ये कैसे हुआ है। दिया क्या है, जो अभी तक जितना भी काम हमने किया वो सब क्वेश्चन में लिखा, हमने कुछ अपने आप से नहीं किया। आपको ये यहाँ पर जो बा, बात दी गई कैसे आप इसको करेंगे, देखिए ऐसे लिख सकते हैं ना, एक्स गुणे सोलह बराबर लिख सकते हैं कि नहीं, दो सौ सोलह गुणे सौ लिख सकते हैं। इस स्टेप के बाद हम ये वाला स्टेप चलाएंगे, हाँ लिख सकते हैं। फिर आप क्या लिखेंगे, सिंपल तरीके से एक्स सोलह, ठीक है, ये सोलह एक्स लिख दो, एक ही चीज़ है, बराबर दो सौ सोलह में दो ज़ीरो और ये गुणा हो जाएगा। अब x का मान निकालने के लिए आप इसमें सोलह से भाग नहीं करोगे, करोगे ना, तो ये वाला स्टेप मैंने नहीं लिखा, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर बता दिया कि आप में से जिन्हें नहीं आता है कि कैसे हो रहा है वो ज़रूर से ज़रूर देख लें, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि ये आपका अभी यहाँ से रिमूव हो जाएगा। मैं टेलीग्राम पर जब भेजूँगी तो ये आपको वहाँ नहीं मिलेगा। तो अगर आप लोग को नहीं समझ में आ रहा है कैसे हो रहा है तो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं ताकि ये चीज़ें आपको रहे क्लियर। अब उसके बाद क्या हो गया, समझ में आया। अब हमने यही किया, x बराबर आपका यहाँ पर निकल के आ गया जो वैल्यू हमने वहाँ पर ली हुई थी, क्लियर है। अब आपने क्या किया, यहाँ पे x बराबर लिखा है इक्कीस हज़ार छः सौ बटा सोलह, इसको आप भाग दे दो, काट दोगे तो ये तेरह सौ पचास के बराबर आएगा। अभी भी सॉल्व नहीं हुआ। अब क्या करेंगे, हमको सत्ताईस परसेंट का बताना है, तो यानी कि वो जो संख्या यहाँ पर थी जिसका हम सोलह परसेंट दो सोलह के बराबर बता रहे थे, वो मान हमारा यहाँ पर तेरह सौ पचास निकल के आया। अब हमको इसी का सत्ताईस परसेंट बताना है, तो तेरह सौ पचास से सत्ताईस परसेंट का मतलब क्या है, तेरह सौ पचास गुणे सत्ताईस बटा सौ, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये कट, कट जाएगा। इसको आप काट दोगे, इसको काट लेना, ठीक है, आराम से इसको काट लेना, तो आपका राइट आंसर जो निकल के आएगा वो आपका तीन सौ चौंसठ दशमलव पाँच जीरो निकल के आएगा, जो कि आप में से बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी लगा लिए। मैंने उन लोगों के लिए लगवाया जो नहीं लगा पाए थे इस प्रश्न को। तो क्लियर है, आंसर सही है, देख काटना आपको आना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे आइए, नेक्स्ट प्रश्न पढ़िए।
दो बार पढ़िए। क्या दिया है, कह रहा है एक एग्ज़ाम में एक परीक्षा हुई थी और उस परीक्षा में भूगोल में चालीस परसेंट मतलब चालीस परसेंट रहा और इतिहास के पेपर में पच्चीस परसेंट बच्चे पास हुए, ठीक है। दोनों विषय को मिलाकर बीस परसेंट विद्यार्थी फेल हो गए। बताइए कि कुल कितने प्रतिशत बच्चे पास हुए। एक एग्ज़ाम हो रहा था और उस एग्ज़ाम में चालीस परसेंट बच्चे ज्योग्राफी में पास हुए और पच्चीस परसेंट बच्चे इतिहास में पास हुए, लेकिन दोनों विषय में बीस परसेंट बच्चे जो हैं वो फेल हो गए। अब आपको ये बताना है कि कितने परसेंट बच्चे पास हुए। अब आप लगाइए, आपका समय शुरू होता है अब। पहले आप अपनी कॉपी में रफ में ट्राई करिए, फिर हमको सोल्यूशन दिखाएंगे ताकि आपको आए, क्योंकि मेरे लगाने से आपको नहीं आएगा, आपको लगाना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि क्या करना होगा, कैसे हमारे आंसर्स फाइंड आउट होंगे। कुछ तो प्रयास करिए, हाथ पैर मारिए, कैसे निकालेंगे बता सकते हैं। आपको टोटल पास स्टूडेंट को बताना है, तो इसको बताने के लिए कहीं ना कहीं पहले हमको फेल वाले को निकालना होता है ना, कि फेल का हमें पता चल जाता है तो हम आराम से निकाल लेते हैं। और टोटल यहाँ पर हमको जो बोला गया है वो चालीस परसेंट का मतलब सौ में से चालीस, पच्चीस परसेंट का मतलब सौ में से पच्चीस, और बीस जो फेल हैं वो सौ में से, क्योंकि प्रतिशत में हमेशा हर चीज़ का आंकड़ा सैकड़े में होता है। तो कैसे लगाएंगे, लगाइए, टेंथ कैसे करेंगे मैं बताऊं। I hope so कि आप लोग को बहुत सारे बच्चों को आया भी होगा, लगाइए, आराम से लगाइए, कोई जल्दी नहीं है, ताकि आए। चलो फटाफट लगाओ, सभी लोग लगाओ कि कैसे लगाओगे, क्या करोगे, क्या सोच रहे हो कि कैसे सॉल्व होगा। कि एक एग्ज़ाम में अगर साइंस अगर हमको भूगोल में चालीस परसेंट मिला, चालीस परसेंट रहे बच्चे, इतिहास में पच्चीस परसेंट रहे हैं, तो दोनों विषय को मिलाकर अगर बीस परसेंट विद्यार्थी फेल हो गए तो कुल कितने स्टूडेंट पास हुए हैं, ये आप कैसे निकालेंगे। तो इसको निकालने का एक तरीका क्या है, सबसे पहले तो आपको वो क्या निकालना होगा कि फेल कितने हुए हैं। तो कुल फेल का प्रतिशत निकालोगे आप, कुल फेल स्टूडेंट कितने हैं कैसे निकालोगे, जितने भूगोल में पास हुए हैं, जितने इतिहास में पास हुए हैं और जितने फेल हुए हैं उनको माइनस कर दो। तो हमने क्या लिखा कि भूगोल में पास प्लस इतिहास में पास माइनस दोनों सब्जेक्ट में। तो भूगोल में पास कितने हैं चालीस, इतिहास पास कितने हैं पच्चीस, अब माइनस कितने हैं दोनों बीस परसेंट, तो माइनस हमने क्या कर दिया बीस। इसको आप कर दो सॉल्व, तो चालीस और पच्चीस को आप ऐड करोगे, उसके बाद आप बीस में से उसमें माइनस कर दोगे तो ये आपका पैंतालीस परसेंट निकल के आएगा, जो कि आपको ये पता चल जाएगा कि जो फेल बच्चों का प्रतिशत है, जो बच्चे फेल हुए हैं वो पैंतालीस परसेंट। ठीक है, अब कुछ करना नहीं है, आप जानते हैं कि अब आपको क्या निकालना है, पास प्रतिशत, पास का जो परसेंटेज है स्टूडेंट का वो निकालना है। तो आप जानते हैं कि हर चीज़ का आंकड़ा सौ, तो सौ माइनस टोटल फेल, सौ क्योंकि प्रतिशत के फॉर्म में है ना, तो जितना सौ में से पैंतालीस को माइनस कर दो पचपन आएगा। पचपन परसेंट बच्चे जो हैं वो पास हुए थे और पैंतालीस जो है वो फेल हो गए। तो क्या इस प्रॉब्लम क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम लगी कि अगर ऐसा प्रश्न बन रहा है, प्रतिशत के सवाल टफ सेक्शन के आते हैं, ध्यान रखिए, लगाइए। मैंने इसीलिए सीरीज़ आपके पास है, आप लगा लेंगे, और आधा वाले जो अभी नहीं करवाए करवा देंगे, लेकिन कहे कि अब थोड़ा टफ भी अभी इस बीच अभी वक्त है तो थोड़ा टफ कर लेते हैं। तो ये रहा एक क्वेश्चन, मैं फिर से एक बार बता देती हूँ, जिन्हें नहीं समझ में आया है रिवीजन हो जाएगा।
कह रहा है दसवां प्रश्न कि एक एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है, कोई एक एग्ज़ाम हो रहा था, उसमें चालीस परसेंट बच्चे ज्योग्राफी में पास हो गए थे। चालीस परसेंट का मतलब है कि सौ में से चालीस पास हो रहे थे। इतिहास की अगर उससे हम बात करते हैं, एक विषय इतिहास है जिसमें पच्चीस परसेंट पास हुए और पचहत्तर परसेंट फेल हो गए, ठीक। पर्टिकुलर सब्जेक्ट का नहीं बताना है हमको। अब यहाँ पर है कि दोनों विषय को मिलाकर टोटल बीस परसेंट बच्चे फेल हो रहे हैं, दोनों विषय में देख के। कह रहा है कि बताइए कितने परसेंट बच्चे पास आखिर हुए। इसके लिए क्या करना होगा कि पहले हमको फेलर निकालना होगा। फेल निकालने के लिए हम जो एक विषय है, जितने विषय में पास हुए हैं उनको ऐड करेंगे और जितना कम हुए हैं, फेल हुए हैं, उसको माइनस करेंगे। तो चालीस परसेंट ज्योग्राफी में थे तो चालीस और पच्चीस दोनों को जोड़ो, फिर बीस में से माइनस कर दो, तो क्या निकल के हमारा यहाँ पर आया, हमारा जो है पैंतालीस परसेंट निकल के आया। अतः प्रतिशत पास स्टूडेंट का जो है वो सौ माइनस टोटल फेल, तो सौ में से पैंतालीस को माइनस कर दोगे तो पचपन परसेंट आपका जो है पास बच्चे, उत्तीर्ण बच्चों का निकल के आएगा। I hope so कि यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेसिक है और सही भी है। दो बार रिवीजन भी बता दिया कि अगर कोई दिक्कत ले रहा है कि नहीं आ रहा है तो दो बार देख लो। आगे आइए, नेक्स्ट पढ़िए। देखिए इलेवेंथ क्वेश्चन है आज का, मतलब आज का ये तीसरा क्वेश्चन है, दो बता दिया, तीसरा है ये, नंबरिंग वही सीक्वेंस में चल रही है। प्रैक्टिस सेट मैथ का ये दूसरा है, हम आराम से करवाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं, पाँच करेंगे लेकिन सॉलिड करेंगे, दम पे करेंगे। यदि एक कॉपी का क्रय मूल्य यानी कि कॉस्ट प्राइस उसके सेलिंग प्राइस का दो बटा पाँच है तो प्रतिशत लाभ बताइए। प्रॉफिट परसेंट जो है निकलता है वो कैसे निकालेंगे? अब आप कह रहे थे मैम प्रॉफिट लॉस का कराइए, कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस करवाइए करवाइए, तो सूत्र आपको ऑलमोस्ट पता है, नहीं पता है टेलीग्राम पर बहुत सारा भेज देंगे फिलहाल के लिए सभी के लिए, लेकिन लगाओ। Come on friends, each and every one, सभी दिव्या जितनी है क्लास में वो, इशिका, शीतल, रोहिणी, पूजा, जूही, शुभांशी, शालिनी, शालिनी नाम की भी कई सारी लड़कियां हैं, प्रियंका, ठीक है, बॉयज़ में रोहित, सूरज, सुमित, हिमांशु, डेली वाले जो भी हैं, ठीक है, सिया, बिल्कुल लगाइए, स्वीटी, रागिनी, रोहिणी, पूजा, बहुत सारे बच्चे हैं, लगभग लगभग काफ़ी सारे, बहुत सारे नाम हैं आप लोगों के, लेकिन लगाओ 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 फटाफट लगाओ। साक्षी नहीं, साक्षी कहेंगे मैम हम नाराज़ हो गए हैं, आप आप नाराज़ हो गई उसे बोल नहीं रही है, ऐसा कुछ नहीं है, लगाओ लगाओ फटाफट लगाओ, ईच एंड एवरी वन। बताओ कैसे होगा। यदि एक कॉपी का क्रय मूल्य उसके कॉस्ट प्राइस का दो बटा पाँच है तो प्रतिशत लाभ बताइए कैसे लगाएंगे। अच्छा प्रश्न है, एकदम यूनिक है। आपको इस प्रश्न को लगाने के लिए प्रतिशत लाभ का जो सूत्र होता है वो पता होना चाहिए। प्रतिशत लाभ, प्रतिशत हानि, इन सूत्रों की अगर जानकारी है तो आप गलत नहीं कर सकते हैं। लाभ प्रतिशत का सूत्र क्या होता है? लाभ बटे क्रय मूल्य गुणे सौ, यही होता है ना।
लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है? लाभ ऊपर होगा बटे कॉस्ट प्राइस यानी कि सीपी गुणे सौ। अब इसी सूत्र में आपको सब कुछ समझना है। चलिए अब मैं दिखाती हूँ कैसे सॉल्व होगा। देखो, लाभ प्रतिशत बराबर प्रतिशत लाभ बराबर लाभ गुणे क्रय मूल्य गुणे सौ। क्रय मूल्य बराबर विक्रय मूल्य का दो बटा, क्योंकि ऊपर बोला जा रहा है कि क्रय मूल्य का विक्रय मूल्य दो बटा पाँच है, तो यानी कि क्रय मूल्य कितना हुआ दो, विक्रय मूल्य कितना हुआ पाँच। अब आपको लाभ निकालना है तो पाँच में से आप क्या करो, सेलिंग प्राइस माइनस कॉस्ट, आपको लाभ नहीं प्रॉफिट निकालने के लिए आपका S P minus C P होता है। तो आप क्या करोगे, लाभ निकालने के लिए पाँच में से दो माइनस करोगे तो क्या आएगा, लाभ तीन आएगा। अब अभी इसको प्रतिशत लाभ में बताना है तो सिर्फ लाभ निकल के आया। अब प्रतिशत लाभ का सूत्र ऊपर पढ़ा था कि लाभ, लाभ लिखा था ना, तो लाभ लिख दिया यहाँ पर लाभ। क्रय मूल्य कितना है दो, तो तीन बटा दो गुणे सौ, इसको आप काट दो क्या आएगा दो पचास बार में कट जाएगा और तीन बचे पंद्रह, डेढ़ सौ परसेंट का प्रॉफिट हुआ। कितना हुआ, डेढ़ सौ परसेंट का प्रॉफिट हुआ। है ना आसान? बिल्कुल आसान है। आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट देखिए, लगाइए। एक बेईमान दुकानदार, एक बेईमान शॉपकीपर है, दो किलोग्राम चाय के स्थान पर सोलह सौ ग्राम चाय तौलता है। दो किलोग्राम चाय इसको देनी है, लेकिन वो बेईमान है, इस वजह से वो सोलह सौ ग्राम की चाय बेचता है, तौलता है मतलब। तो दुकानदार का जो लाभ प्रतिशत निकल रहा है वो कितना निकल रहा है, कैसे लगाएंगे, थोड़ा ध्यान रखिएगा, पढ़िए, लगाइए, करिए कॉपी में, तब आएगा। लगाइए लगाइए फटाफट, यही तो मज़ा है कि आप इसको लगाओ, बिना लगाए नहीं आएगा। एक बेईमान दुकानदार है और दो किलो चाय के स्थान पर सोलह सौ ग्राम चाय तौल रहा है, बेईमानी कर रहा है वो। तो कह रहे हैं कि लाभ प्रतिशत बताओ कि कितना लाभ हो रहा है। हिंट के तौर पर यह बताना चाहूँगी, क्वांटिटी थोड़ा देख लेना, तौल ग्राम में रहा है और जो चाय देनी है वो किलोग्राम में है, इतना हिंट मैं दे दी हूँ। अगर अब इसके बेस से कोई पकड़ के बात समझ गया तो लगा लेगा। चलिए लगाइए, बहुत सारे तरीके होते हैं जिसको जो पसंद आए, जो जिस तरीके से लगाए, ठीक है। चलिए करिए, आखिर फटाफट करिए कि राइट आंसर क्या आएगा, कैसे लगाएंगे आप लोग। लगा तो लेंगे, ये इतना टफ थोड़ी है, आसान है। लगाइए लगाइए, बताऊँ मैं, देखो कुछ नहीं करना है, बहुत आसान है, नहीं आता है तो फिर से आप देख लेना, हम तो बता ही रहे हैं। सबसे पहले क्या ध्यान रखना है कि आपको दो किलोग्राम में जो दिया है इसको ग्राम में बदल दो, क्योंकि ये ग्राम ये किलोग्राम दोनों क्वांटिटी सेम होनी चाहिए। तो एक ग्राम बराबर वन थाउजेंड ग्राम होता है, एक किलोग्राम एक के जी बराबर एक हज़ार ग्राम होता है ना, तो दो के जी बराबर क्या होगा, दो हज़ार होगा, होगा कि नहीं होगा, दो हज़ार ग्राम होगा।
दो हज़ार ग्राम उसको चाय बंदे को देनी है, वो सोलह सौ ग्राम दे रहा है, यानी कि कितने कटौती कर रहा है, चार सौ ग्राम वो मार ले रहा है, इसीलिए उसको बेईमान दुकानदार कहा गया। अब आपको ये पता चल गया है कि जो चार सौ मार रहा है वो कितने लाभ प्रतिशत के बराबर है। कैसे करोगे? सही मापना कितना था, दो हज़ार ग्राम होना चाहिए, गलत माप रहा है कितना, सोलह सौ, तो गलती कितने की कर रहा है, त्रुटि कितने की ले रहा है, चोरी कितने की कर रहा है, तो सही में से गलत को माइनस कर दो, तो दो हज़ार में सोलह सौ माइनस करोगे तो चार सौ ग्राम आएगा। चार सौ ग्राम की वो बंदा चोरी कर रहा है। लाभ प्रतिशत निकालना है तो त्रुटि कितने की है तो आपको लिखना है, और गलत माप कितना कर रहा है गुणे सौ, त्रुटि कितनी है चार सौ की, गलत माप कितना है सोलह सौ गुणे सौ, काट दो आराम से निकल के आएगा, दो जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, और चार सौ में सोलह सौ जब भाग दोगे आप तो पच्चीस आपका यहाँ पर निकल के आएगा, यानी कि वो पच्चीस परसेंट जो है वहाँ से आपको मार रहा है अपना बेईमानी का वो लाभ, वहाँ से लाभ प्रतिशत जो निकल के आ रहा है वो यही निकल के आया कि इतना वो वहाँ से लाभ ले ले रहा है लोगों को चूतिया बना के। ठीक है, चलें आगे, यहाँ तक क्लियर है I hope so. चलो फटाफट पहले लाइक करो, फिर आगे वाला क्वेश्चन और इंटरेस्टिंग है, तब मज़ा आएगा। आज मैंने आपको प्रॉफिट लॉस वाले क्वेश्चंस भी लिए कि आप लोग काफ़ी दिन से कह रहे मैंने नहीं करवाया था, तो मैं डाउट में जिस दिन की क्लास हुई उसमें आपने जो जो बताया मैं कोशिश कर रही हूँ कि सब कवर हो। अब लाइक फटाफट करो, चलो कम ऑन फास्ट do it, फटाफट लाइक करिए। जिन्होंने अभी तक नहीं, जिन्होंने कर दिया है वो थोड़ा आराम कर लें, बाकी जिन्होंने नहीं किया वो फटाफट करें, फिर हम आगे बढ़ेंगे और एक और अच्छा धमाकेदार प्रश्न करेंगे, वो भी प्रॉफिट लॉस से ही संबंधित है। ठीक है, आज शाम को जहाँ तक है फ्रेंड्स आपको एक अपडेटेड वीडियो मिलेगी, क्लास की शायद ना रहे, जिसमें आपको कुछ बताया जाएगा, सात आठ मिनट की होगी, बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लूँगी। संडे है तो एक वैसी वीडियोस भी हो जाए ताकि कुछ चीज़ें आपको और पता चल जाए, हेल्पफुल रहेगा। मे बी नॉट श्योर, हो सकता है क्लास भी हो सकती है। चलें आगे, आइए पढ़िए। तेरहवां प्रश्न है आज का ये, मतलब आज का तो शायद पांचवा या चौथा प्रश्न है। किसी वस्तु का अंकित मूल्य, किसी वस्तु का कोई सामान का अंकित मूल्य पाँच सौ रुपये है, ठीक। दुकानदार पाँच परसेंट की छूट दे देता है, पाँच परसेंट छूट दे रहा है और फिर पच्चीस परसेंट का लाभ भी कमा रहा है, पच्चीस परसेंट का लाभ भी ले रहा है, तो वस्तु का लागत मूल्य कितना है यही बताना है। कोई सामान है उसका जो अंकित मूल्य है वो पाँच सौ रुपये है और दुकानदार उस पर पाँच परसेंट डिस्काउंट भी दे रहा है, ठीक है, छूट भी दे रहा है, लेकिन फिर भी वो पच्चीस परसेंट कमा रहा है, पच्चीस परसेंट में प्रॉफिट तब भी ले रहा है, तो वस्तु का लागत मूल्य क्या है आखिर? लगाइए लगाइए लगाइए, सूत्र पे है एकदम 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 सूत्र पे है। फॉर्मूला अगर पता है, वैल्यू को पुट करिए, धड़ा धड़ा आंसर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन फॉर्मूला पता होना चाहिए। अब आप लगाइए तभी तो हम बताएंगे कैसे करेंगे आप। जल्दी रुके रहेंगे, कोई जल्दी नहीं है उस तरह, लेकिन लगाओ, सभी लोग लगाओ, फटाफट लगाओ। लगाएंगे तो चीज़ें आएंगी। मैथ प्रैक्टिस मांगता है, जो प्रैक्टिस करेगा वो रिजल्ट पाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। हम्म, मैथ लगाइए। चलिए तो देखिए, अगर हमको लागत मूल्य निकालना है तो कैसे करेंगे पता है? अंकित मूल्य गुणे दस सौ माइनस छूट। कैसे, इसका एक सूत्र देखो, लागत मूल्य का अंकित मूल्य गुणे सौ माइनस छूट, ठीक है, परसेंट, ध्यान रखना। और नीचे लिखोगे अपॉन में सौ प्लस लाभ का प्रतिशत, क्योंकि हर चीज़ का मापना प्रतिशत में सौ के बराबर रहता है। अब अंकित मूल्य कितना है, पाँच सौ, सौ सौ लिख दो। छूट कितने की मिल रही है, पाँच परसेंट की, पाँच लिख दो, क्योंकि सौ में से पाँच परसेंट की छूट है, ध्यान रखना। बराबर सौ प्लस लाभ, नीचे लिख दो सौ प्लस लाभ। लाभ कितना ले रहा है, पच्चीस प्रतिशत। सौ में से पाँच जाएगा पंचानवे आएगा, और ये पाँच सौ एक ये और सौ और एक सौ पच्चीस जोड़ो एक सौ पच्चीस होगा। अब मैंने इसको काटा है, ये मैंने किससे काटा था, पाँच से काटा था, एक सौ पच्चीस को काटा तो पच्चीस आया, और ये मैंने काटा तो सौ आया। फिर मैंने पाँच से सौ को काटा तो बीस आया, इसको काटा तो पाँच आया। पाँच को मैंने पाँच से फिर काटा, इसको मैंने चार से काटा, मतलब पाँच चौक बीस। फिर चार गुणे पंचानवे किया तो तीन सौ अस्सी रुपये निकला। कितना निकला, तीन सौ अस्सी रुपये आपका आंसर आया। आपको वस्तु की जो लागत मूल्य थी वो तीन सौ अस्सी रुपये थी, तीन सौ अस्सी रुपये थी, और जो प्रिंटेड मूल्य था वो पाँच सौ रुपये था। पाँच परसेंट की छूट भी मिल रही थी और बंदा उसके ऊपर पच्चीस परसेंट अपनी जेब में डाल रहा था। तो आप ये है cost price, selling price, profit loss निकालने के तरीके। हम और भी प्रश्न करवा देंगे आज, लेकिन हम इतना ही लिए हैं, ठीक है, ताकि प्रॉब्लम। एक क्वेश्चन और लिए है लेकिन आधा सॉल्व किया और उसको हमने आधा छोड़ दिया है। अब आप वो लगाएंगे तब हम कल उसको बताएंगे। अगर आपके लगाने से आंसर्स आ रहे हैं तो चलिए हम देखेंगे कमेंट बॉक्स में। देखिए प्रश्न क्या है, यदि किसी दुकानदार को एक वस्तु तीन सौ नब्बे में बेचने पर बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, कोई सामान है और कोई शॉपकीपर उसको बेच रहा है, तीन सौ नब्बे रुपये पे उसको बेच रहा है, लेकिन तब भी उसको बीस परसेंट लाभ हो रहा है, तो वस्तु का कॉस्ट प्राइस क्या होगा? मैं फिर से बोल रही हूँ कि यदि दुकानदार को एक वस्तु, कोई एक सामान है, उसको तीन सौ नब्बे रुपये में बेच रहा है, बीस परसेंट का उसको लाभ हो रहा है, तो उस वस्तु का कॉस्ट प्राइस क्या होगा? कैसे लगाएंगे मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ। देखो सबसे पहले हम एजम्पशन करेंगे कि माना कि वस्तु का जो कॉस्ट प्राइस है वो एक्स है, ठीक। अब वो जो जो चीज़ कहा था हम उसके हिसाब से करेंगे। एक सौ मतलब बीस परसेंट का लाभ ले रहा है, यानी कि सौ में एक सौ बीस, सौ में एक सौ बीस, सौ से ज़्यादा एक सौ बीस मतलब लाभ ले रहा है उसमें जो ये जुड़ेंगी ना, तो एक्स गुणे एक सौ बीस बटा सौ बराबर तीन सौ नब्बे। अब इसके आगे जो की जो कड़ी है वो सॉल्व करके आप मुझे बताएंगे। ये आपका आज का टास्क है, जो कि सिर्फ मैंने एक क्वेश्चन आपको दिया, कल मैंने दो दिया था और आप में से बहुत सारे बच्चों ने इसका रिप्लाई दिया था। तो जिन्होंने रिप्लाई दिया है very good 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 good, keep it up, लगाइए आएगा। जो नहीं रिप्लाई किए थे वेरी बैड, लगाना चाहिए क्योंकि आपको एग्जाम देना है, आपके लिए हम प्रैक्टिस करवा रहे हैं। आज मैंने एक फिर दिया है, आधा बता भी दिया है, अब आप इसको लगाइए, कमेंट बॉक्स में बताइएगा हमें, हम आपको कल इसको करवाएंगे फिर से, लेकिन आपके कमेंट में मुझे रिप्लाई आना चाहिए। I hope so आज की क्लास बढ़िया है और क्वेश्चंस कैसे रहे ये कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे, क्योंकि आपने कहा कि मैम लेवल थोड़ा हार्ड करिए, तो हम आपको आपके डाउट वाले जो टॉपिक है उस पर करवा रहे हैं। और जिन्होंने क्लास को लाइक नहीं किया लाइक कर दो, नोट्स लेनी हो टेलीग्राम पर जाओ, नोट्स लो, पढ़ो, परसेंट नब्बे के नीचे मत ले आना, इतना ध्यान रखना, पास तो हर एक बच्चा होगा मेरा, ठीक है। Bye bye, take care.